नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी मेडिसिन के बारे में जो दांतों के दर्द में तुरंत राहत दिलाती है। इस टैबलेट का नाम है Ketorol-DT. इस video हम कवर करेंगे इसके यूजेस कि दांतों के दर्द के अलावा किन दर्दों में हम इसका यूज़ कर सकते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है, कैसे ये काम करती है और इसे लेने से पहले कौन कौन से प्रिकॉशंस को हमें ध्यान में रखना चाहिए। Ketorol-DT एक NSAID है, एक non steroid anti inflammatory drug में आती है। इसे ज़्यादातर प्रिस्क्राइब किया जाता है दर्द को कम करने के लिए और inflammation जो स्वेलिंग है उसको रिड्यूस करने के लिए, जैसे कि दांतों का दर्द हो गया, अर्थराइटिस हो गया, मसल्स पेन हो गया और पोस्ट सर्जिकल पेन हो गया। चलिए अब हम बात करते हैं Ketorol-DT काम कैसे करती है। ये NSAID drug की क्लास से बिलोंग करती है। ये कुछ ऐसे केमिकल्स के प्रोडक्शन को रोकती है जो inflammation और पेन का कारण बनते हैं। Ketorol-DT कोक्स वन और कोक्स टू एंजाइम्स के प्रोडक्शन को ब्लॉक करती है, जिससे inflammation और पेन सिग्नल्स कम हो जाते हैं और हमें डिस्कम्फर्ट और inflammation में, स्वेलिंग में और पेन में रिलीफ मिलता है। हर मेडिसिन की तरह Ketorol-DT के भी कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है। ये ज़रूरी है कि इनके बारे में आपको पता होना चाहिए ताकि ज़रूरत पड़ने पर आप सही एक्शन ले सकें। इसके कुछ common side effect है जो देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि स्टमक पेन और डिस्कम्फर्ट हो सकता है, नोज़ या वोमिटिंग फील हो सकती है, डायरिया और कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है और कुछ केसेस में डिजीनेस और हेडेक भी देखने को मिल सकता है। इसके अलावा इसके कुछ सीरियस साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं जो काफ़ी रेयर होते हैं बट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि सीवियर एलर्जिक रिएक्शन हो गई, जीआई ब्लीड या अल्सर भी हो सकते हैं, लीवर और किडनी से रिलेटेड इश्यूज भी देखने को मिल सकते हैं। काफ़ी रेयर केसेस में हार्ट अटैक और स्ट्रोक भी हो सकता है। अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम्स देखने को मिलता है या महसूस होता है तो तुरंत आपको अपने डॉक्टर के पास जाना है, उनसे सलाह लेनी है। Ketorol-DT को लेने से पहले कुछ प्रिकॉशंस है जिसको हमें ध्यान में रखना चाहिए। जैसे अगर आपकी कोई हिस्ट्री है हार्ट डिजीज़ की, हाई ब्लड प्रेशर की या स्ट्रोक की, तो इसे कंटिन्यू करने से पहले अपने डॉक्टर से डिस्कस करें। इसके साथ अगर आपको लीवर किडनी से रिलेटेड कोई इश्यूज़ है या फिर प्रेगनेंसी है या ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन है या पहले से कोई NSAID drug, blood thinner या कोर्टिकोस्टेरॉइड चल रहे हैं, तो इसे कंटिन्यू करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लें, डिस्कस करें, उसी के बाद इसे कंटिन्यू करें। वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।